प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है। आज हम लोग ऐसे चार Career Options के बारे में देखेंगे जो आने वाले चार से पाँच सालों में बूस्ट करने वाली है। आज की video school student, college student, working professional and housewife के लिए है। इट डजेंट मैटर आप अभी स्टूडेंट है, वर्किंग प्रोफेशनल है या हाउसवाइफ, आप अपनी ज़िंदगी की किसी भी मोड़ पर हो, आज के Career Option आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। एंड आज का नंबर टू कैटेगरी को छोड़कर आप सभी कैटेगरी को एक्सप्लोर कर सकते हैं। आज के जो Career Options मैं बताने वाला हूं वो आप लोग घर बैठे ही सीख सकते हैं एंड अपनी लाइफ को उस तरीके से बना सकते हैं जिस तरीके से आप बनाना चाहते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आप कमेंट में बताइए आप अभी क्या करते हैं, आप स्टूडेंट हैं, वर्किंग प्रोफेशनल हैं या हाउसवाइफ, एंड आने वाले अपनी ज़िंदगी में आपने अपने क्या गोल्स बना के रखे हुए हैं। तो चलिए अब हम लोग हमारे वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं एंड अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज का वीडियो का हमारा टाइटल है Best Career Options 2024 टू 2030। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जो भी लोग मेरे बारे में नहीं जानते हैं वो देख सकते हैं, मैंने अपने बारे में कुछ बातें लिखी हुई हैं, ठीक है। मैंने बीटेक किया हुआ है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में, करंट में tech digital and content head हूँ मेंगे ग्रुप में, ठीक है। एक्सपीरियंस की बात करें तो software engineer, front end, Q A, U I U X, automation, इसमें मेरा एक्सपीरियंस है। Company management, digital marketing, e commerce India and U S and बाकी की चीज़ें आप नीचे देख सकते हैं, ठीक है। एक कोट है जो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, वो ये है, the best way to predict the future is to create it, ठीक है। अगर आप अपना Future को प्रिडिक्ट करना चाहते हैं कि आपका Future कैसा हो, तो उसका बेस्ट तरीका है कि आप खुद ही आज मेहनत करें अपने उस Future को क्रिएट करने के लिए। नाउ हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता हूँ कि देखिए, गाइडेंस उसी से ली जाती है जो कि उस चीज़ के लिए गाइड करने के लिए कैपेबल हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इतना कैपेबल हूँ क्योंकि मेरे एक्सपीरियंसेस अच्छे खासे हैं एंड जहाँ पे मैं अभी काम कर रहा हूँ उनके इतने सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनका इंजीनियरिंग कॉलेज है, मैनेजमेंट कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज है, ठीक है, साथ ही साथ हॉस्पिटल है, आयुर्वेदिक college, physiotherapy, nursing, pharmacy, ठीक है। तो ये तो सिर्फ हो गया अभी कहाँ जहाँ पे मैं करंट कंपनी में काम कर रहा हूँ उनकी ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। एंड आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो इंजीनियर बन रहे होंगे या फिर जो इनमें से कहीं ना कहीं जाके कोई ना कोई फील्ड में, चाहे वो मेडिकल फील्ड में हो जाएंगे या फिर आयुर्वेदिक हो गया, फिजियोथेरेपी हो गया, नर्सिंग हो गया, फार्मेसी हो गया, या फिर एमबीए वगैरह करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जब काम कर रहे हैं तो इसका बेनिफिट ये है कि मुझे यहाँ पे प्रोफेसर्स, प्रिंसिपल्स, डॉक्टर्स, इनके साथ कोऑर्डिनेशन का मुझे एक मौका मिलता है, ठीक है, जहाँ पे उनके एक्सपीरियंसेस मैं लेता रहता हूँ ताकि आप लोगों को वीडियो के थ्रू, यूट्यूब के थ्रू आप लोगों को मेरे जो एक्सपीरियंसेस है जो मैंने उनसे लिया हुआ है वो चीज़ें मैं आपको शेयर कर पाऊँ।
तो फॉर श्योर कि आप लोग आज की जो वीडियो देखेंगे आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाली है, क्योंकि ये वीडियो बनाने के लिए मुझे काफ़ी सारे लोगों से बात करनी पड़ी। कौन-कौन से Career Options आप लोगों के लिए बहुत अच्छे हो सकते हैं वो मैंने फाइंड आउट किए हैं। And yes, I am in a right position to guide you, because जो मेरे एक्सपीरियंसेस है, मैंने काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशंस में, काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ में मैंने काम की हुई है, ठीक है। सो बाकी चीज़ें जो है वो हम लोग धीरे-धीरे करके आगे वीडियो में देखेंगे। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं एंड देखते हैं। ये एक और कोट है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, ये जिम रॉन का कोट है। वो कहते हैं, you are the average of the five people you spend the most time with. इसका मतलब ये है कि आपके आसपास के जो भी पांच लोग हैं जिनके साथ आप काफ़ी ज़्यादा समय बिताते हैं, आप उन्हीं का ही एक एवरेज होते हैं। देखिए, इसी के साथ साथ क्या होता है ना कि आपके कनेक्ट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो जैसा कि अगर मैं आपको बताऊं तो मेरी कुछ नेटवर्किंग है, ठीक है। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रमेश मिश्रा हो गया, आदित्य अग्रवाल हो गया, अभिषेक हो गया, प्रोफेसर डॉक्टर सचिन महाकालकर हो गया, बाकी जितने भी यहाँ पे लिस्ट में दिख रहे हैं आपको, ठीक है, ये लोग बहुत ही बड़े-बड़े पोजीशन पर हैं एंड काफ़ी अच्छी अच्छी जगह इन्होंने काम कर रखा है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं मेरी लाइफ में ये लोग कनेक्टेड हैं, इनसे मेरी बातचीत होती रहती है, ठीक है। और भी बहुत सारे लोग हैं, मैं उसको लिस्ट डाउन तो यहाँ पे नहीं कर सकता, पॉसिबल नहीं है मेरे लिए, ठीक है। बट ये जितने भी लोग हैं ये अच्छे अच्छे डेजिग्नेशन पर हैं, अच्छे अच्छे ऑर्गेनाइजेशंस पर हैं, काफ़ी सीनियर लोग हैं। तो ये मेरे नेटवर्किंग है, ठीक है। अगर कुछ मुझे गाइडेंस चाहिए होता है, मुझे कुछ अगर काम रिलेटेड होता है या फिर बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है, वो चीज़ मैं इनसे, जो भी फील्ड के एक्सपर्ट होते हैं, मैं उनसे बातचीत कर लेता हूँ। तो जिस चीज़ को मुझे काफ़ी ज़्यादा समय लगता सीखने में, जानने में, वो मुझे वो, अ, पाँच मिनट के, दस मिनट के कॉल में ही सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर पाते हैं। तो आपका नेटवर्किंग जो होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि किन के साथ आपका उठना बैठना है, कौन आपके मेंटर्स हैं और किस तरीके से आप अपनी लाइफ को शेप करना चाहते हैं। तो आपके आसपास के जो लोग हैं आपको उनका सिलेक्शन बहुत ही अच्छे से करना होगा, ठीक है, क्योंकि वो भी आपके career के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ऐसा नहीं होता कि आपने कोई Career Option चुन लिया एंड बस उसमें आगे बढ़ते रहे, नहीं, उसमें आपको रिटेन करने के लिए, मेहनत करने के लिए आपको ऐसे लोगों की हेल्प लगती ही लगती है जो आपको सही से गाइड कर पाएँ, सही से आपको मेंटरशिप दे पाएँ, ठीक है। तो अपनी नेटवर्किंग अच्छे से बनाइएगा आप लोग, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमारा जो आज का नंबर फोर है, ठीक है, ये मैंने डिजिटल मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग रखा हुआ है। ये मैंने इसीलिए नंबर फोर पर रखा हुआ है, ठीक है। आप चाहे कोई भी डिग्री आपने लिया हो, कोई भी डिग्री, चाहे बी कॉम किया हो आपने, बी बी ए किया हो आपने, बी एस सी किया हो आपने, बी टेक किया हो आपने, या फिर कुछ भी बी सी ए वगैरह किया हो आपने, कुछ भी किया हो, ठीक है, ये एक ऐसा फील्ड है जो ईजिली आप दो तीन महीना या कोई कोर्स वगैरह करके तीन चार महीना आराम से आप सीख कर अपनी डिजिटल मार्केटिंग के एंड एडवर्टाइजिंग की जर्नी आप शुरू कर सकते हैं। इसमें कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं होता, ये बहुत ही ईजी है एंड ईजिली आप इसको अचीव कर सकते हैं। ये बताना ज़रूरी इसीलिए है क्योंकि जैसे जैसे मैं अभी आगे बढ़ूंगा वैसे वैसे कॉम्प्लेक्स चीज़ें आती रहेंगी एंड वो चीज़ करना हर किसी की बस की बात नहीं होती है। तो जो चीज़ प्रैक्टिकल होता है, मुझे ईजी और हार्ड ये दोनों बताना मेरा फ़र्ज़ है, ठीक है। तो ये जो डिजिटल मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग है ये कोई भी डिग्री वाले बंदे कर सकते हैं। इसमें डिफरेंट डिफरेंट स्पेशलाइजेशन होते हैं। गूगल एंड मेटा एड्स हो गया, ई कॉमर्स एड्स हो गया, एस ई ओ हो गया, एस एम एम हो गया, कंटेंट मार्केटिंग हो गया, और भी बहुत सारी चीज़ें होते हैं जो मैं यहाँ पे लिस्ट डाउन तो नहीं करूँगा, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। एक एक चीज़ के बारे में आप लोग अच्छे से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद लेट सपोज अगर मैं फ्रेशर्स की इसमें सैलरी की बात करूं, क्योंकि इसमें दो तीन महीने के अंदर आप इजीली सीख के आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें फ्रेशर्स की जो सैलरी होती है वो पाँच हज़ार से पंद्रह हज़ार के अराउंड होती है। एग्जीक्यूटिव लेवल की जो चीज़ें होती है ये पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार होती है। सीनियर एग्जीक्यूटिव पच्चीस हज़ार से चालीस हज़ार, मैनेजर्स हो गए चालीस से साठ हज़ार, हेड्स हो गए साठ हज़ार से एक लाख रुपए, ठीक है। अब अगर इम्पोर्टेंट रिमार्क की बात करें तो जो मैंने आपको सैलरी ऊपर बताया हुआ है, ये सैलरी बार जो है ये मिड लेवल ऑर्गेनाइजेशंस के लिए है, ठीक है। बट अगर आप कॉरपोरेट में काम करते हैं, जैसे एनालेक्ट हो गया, मीडिया मिंट हो गया, या कोई भी अदर फॉरेन बेस्ड कॉरपोरेट हो गया, ठीक है, तो वो आप लोगों को अच्छा खासा पे करते हैं। बट एक इसमें इशू होता है कि ये लोगों का इवनिंग शिफ्ट होता है और नाइट शिफ्ट होता है। मोस्टली शाम को सात बजे से लेकर सुबह के तीन साढ़े तीन बजे तक होता है। एंड अगर लकीली होंगे आप तो आपको जो दोपहर वाला टाइम रहता है दो बजे से ग्यारह बारह बजे तक, वो आप इजीली कर सकते हैं। इसमें डिजिटल मार्केटिंग से बहुत सारे वीडियोस आपको यूट्यूब वगैरह में मिल जाएंगे जो आप इजीली सीख सकते हैं। आप कोचिंग वगैरह अपने घर के आसपास आप कर सकते हैं। बहुत सारे इसमें ऑप्शंस हैं जो आप लोग इजीली सीख कर आप लोग अपने career में career की शुरुआत कर सकते हैं इसमें, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग जो प्लेन कोर्स करते हैं वो लोग कैपेबल नहीं होते कि उनकी डिग्री के बिहाफ पर उनको कोई ना कोई job मिले। तो ये आप लोग एक अच्छा Career Option आप लोगों के लिए है, डिजिटल मार्केटिंग आप लोग कर सकते हैं। बट सिर्फ डिजिटल मार्केटिंग में मत करिएगा, आप लोग एडवर्टाइजिंग में जाइएगा, ठीक है, उसमें अच्छा खासा स्कोप है, ठीक है। अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कृष्णा सिंगोरे हैं, ठीक है, ये एनालेक्ट इंडिया में है, ठीक है। एनालेक्ट इंडिया ओमिकॉन मीडिया ग्रुप जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा एडवर्टाइजिंग एजेंसी है, ठीक है।
एंड जितने भी आप लोग देखते हैं, चाहे वो एप्पल हो गया, चाहे वो सैमसंग हो गया, या फिर जितने भी बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस है, ठीक है, तो वो लोग एडवर्टाइजिंग के लिए यही जो बड़ी-बड़ी एजेंसीज होती है इनके साथ ही टाई अप करके वो लोग अपने एड्स वगैरह चलाते हैं। तो ये लोग अच्छा खासा पे करते हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आप डिजिटल मार्केटिंग जाइए, धीरे-धीरे करके इसमें आगे बढ़िए एंड एडवर्टाइजिंग में जाइएगा। एंड जैसे जैसे आप इसमें आगे बढ़ेंगे उसमें आप लोगों को चीज़ें क्लियर होती जाएगी एंड उसी हिसाब से आप लोगों की सैलरी वगैरह भी बढ़ेंगी, ठीक है। तो आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं, मिड लेवल ऑर्गेनाइजेशन में भी आप काम कर सकते हैं। उसी के साथ ही साथ आप लोग, आप लोग, आप लोग कॉर्पोरेट्स में भी जाके काम कर सकते हैं। बट फॉर श्योर कॉर्पोरेट्स में काम करने के लिए जो एनालाइज हो गया, मीडिया मिंट हो गया, इन जैसी कंपनी में काम करने के लिए आप लोगों को इंग्लिश आना ही चाहिए। विदाउट इंग्लिश कम्युनिकेशन आप लोग वहाँ पे नहीं कर सकते, क्योंकि you have to deal with the foreign clients, ठीक है। तो उसके लिए एक चीज़ मैंडेटरी है, तो आप लोगों को वो चीज़ करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब बात करें कि डिजिटल मार्केटिंग की जो कंसेप्ट होते हैं, ठीक है, चाहे आप किसी भी फील्ड में मास्टरी करो, चाहे गूगल मेटा एड्स हो, चाहे ई कॉमर्स हो, चाहे एस ई ओ हो, तो देखिए अगर आप उस फील्ड में तीन से चार साल हैं, ठीक है, तो कोई भी ऐसा कंसेप्ट नहीं बचता है, ठीक है, जो कि आप लगभग लगभग 90 टू 95% चीज़ें आप सीख ही जाते हैं, उसके बाद उससे ज़्यादा कंसेप्ट नहीं होता, ठीक है। इसीलिए ये ईजी है, नो डाउट, इसको कोई भी अच्छे से सीख सकता है दो तीन महीने में और job शुरू कर सकता है। एंड एकदम सुपर्ब और फैंटास्टिक मास्टरी हासिल करने के लिए दो तीन साल का समय लगता है, जो आप हासिल करके उससे ज़्यादा कंसेप्ट नहीं होता। तो ये इजी है, इसको हर कोई कर सकता है, इसीलिए इसमें एकदम ज़्यादा पैसा, अच्छा खासा पैसा इसमें नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है ना कि आप अगर चार से पाँच साल काम करते हैं किसी अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में, कॉरपोरेट्स में, ठीक है, मिड लेवल ऑर्गेनाइजेशंस में, तो आप एक लाख तक ही पहुंच पाएंगे, वो भी हेड की पोजीशन पर, वो भी मैं मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ, अदरवाइज़ नहीं होता है। साठ पैंसठ हज़ार, सत्तर हज़ार यहीं तक ही जाके लोगों का सेचुरेशन पॉइंट आ जाता है, ठीक है। बट अगर कॉर्पोरेट्स वगैरह में काम करते हैं, चार से पाँच साल, छः साल आप वहाँ पे काम करते हैं, तो वहाँ पे धीरे धीरे करके आपकी डिजिग्नेशन बढ़ती जाती है और वो करते करते आप वहाँ से बीस पच्चीस लाख तक पहुँच सकते हैं पाँच से छः सालों में, ठीक है। तो ये आप कंसिडर कर सकते हैं digital marketing and advertising. I hope कि आपको ये चीज़ें क्लियर हुई होगी। एंड चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं एंड हमारा नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारा आज की डेट में जो India में देखा जाए तो गवर्नमेंट job की प्रिपरेशन बहुत सारे लोग करते हैं, ठीक है। एंड इसके लिए भी बस ग्रेजुएशन चाहिए होता है। एंड कोई भी फील्ड में अगर आपका ग्रेजुएशन है, या बहुत सारे ऐसे होते हैं जो ट्वेल्थ के बेसिस पे भी होते हैं गवर्नमेंट जॉब्स, तो वो आप लोग प्रीफर कर सकते हैं। जिसमें ऑप्शंस की बात करें तो यूपीएससी।
SSC, state PSC, RRB और बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब्स होते ही होते हैं। इनमें सैलरी वगैरह की बात करें तो स्टार्टिंग वगैरह जो है इनकी पचास साठ हज़ार से होती है, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं, इसको मैंने अपने लिस्ट में लिया क्यों है, ये career ऑप्शन थोड़ी ना कुछ है, ठीक है, ये कैटेगरी है, मुझे पता है ये कैटेगरी है, career ऑप्शन नहीं है। आईएएस एक career ऑप्शन है, इसके अंदर इनकम टैक्स ऑफिसर एक career ऑप्शन है, यस, बट यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब को हाईलाइट करना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा होता है तो वो मल्टीपल चीज़ों की प्रिपरेशन एक साथ कर रहा होता है। अगर कोई यूपीएससी कर रहा है तो स्टेट पीएससी की तैयारी वो कर रहा होता है, अगर कोई एसएससी कर रहा होता है तो आरआरबी हो गया और भी डिफरेंट चीज़ें हो गए, उनकी भी तैयारी कर रहा होता है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने ये कैटेगरी ली हुई है एंड ये भी एक अच्छा खासा career ऑप्शन है, ठीक है। बट इंपॉर्टेंट रिमार्क की बात करें तो this is not so easy, right. And अगर आपको इनमें से कोई भी गवर्नमेंट जॉब क्रैक करना हो, कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्रैक करना हो, तो सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप अपनी कॉलेज से ही इसकी प्रिपरेशन करना शुरू कर दीजिए। आप कॉलेज के तीन चार महीने में जब जाते हैं या फिर आपकी जो ट्वेल्थ के पेपर्स वगैरह हो जाते हैं उसके बाद से आप एक्सप्लोर करना शुरू कर दो कि आपको कौन से गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी है और उसके बाद से वहीं से तैयारी पर लग जाइए, ठीक है। जब आप लोग करेंगे तैयारी अपनी कॉलेज के समय से ही, ठीक है, तो वहाँ से आपको एक विजिबिलिटी होगी। जब आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके होंगे, जब तक आपके दो से तीन अटैम्प्ट भी हो गए होंगे, उसमें वो फेल हो गए होंगे नो डाउट, ठीक है, बट ग्रेजुअली आप अपने मार्क्स वगैरह इम्प्रूव तो कर ही सकते हैं ग्रेजुएशन के बाद, ताकि जब आप फाइनल एग्ज़ाम दें, ठीक है, उसके बाद जो भी पेपर होगा गवर्नमेंट का उसको आप देखें, उसमें अच्छा खासा स्कोर आप गेन कर सकते हैं, जिससे कि आपके ईयर्स भी वेस्ट नहीं हुए। एंड अगर देखा जाए तो आप कॉलेज के साथ ही साथ अपनी प्रिपरेशन किया हुआ था तो आप लोग ईज़िली ग्रेजुएशन के एक से दो साल के अंदर ही गवर्नमेंट जॉब को ईज़िली पा सकते हैं, ठीक है। बट इसमें ध्यान ये रखिएगा, ठीक है, कि आफ्टर ग्रेजुएशन आप लोग अगर लेट सपोज ग्रेजुएशन आपने कोई भी फील्ड में कर लिया, किसी भी फील्ड में कर लिया, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब का पेपर देते हैं तो बहुत डिले डिले से रिजल्ट आती है, ठीक है, दो महीना, पाँच महीना, छः महीना, पूरा पूरा फर्स्ट ईयर का, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर। तो आपको क्या करना है, ग्रेजुएशन के बाद या ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में ही आप लोगों को कोई ना कोई जॉब ज़रूर पकड़ना है, ठीक है, ताकि आप लोग जॉब कर कंटिन्यू अपना करो और उसी के साथ साथ सरकारी नौकरी की तैयारी भी आप करते रहो, ठीक है। तो ये आपको करना है। एंड उसके साथ ही साथ आपके पास जॉब भी है और जितना भी आप दे सकते हैं अटैम्प्ट वो दीजिए, एंड अगर आपके अंदर कैपेबिलिटी है तो आप इजीली क्लियर कर लेंगे। एंड अगर देखा जाए तो आपको सिंपल सा एक पाथवे है, कॉलेज की ड्यूरेशन में आप तैयारी करो, उसके बाद अगर तुरंत आपकी जॉब लग जाती है तो वेल एंड गुड है, नहीं लगती है आप अपना ज़िंदगी शुरू करिए, प्राइवेट जॉब करिए, आप अपनी शादी करिए, प्रिपरेशन ग्रेजुअली आप करते रहिए।
आई नो कि ईजी नहीं है, बट आप करेंगे तो मैनेजेबल है, ठीक है। क्योंकि प्राइवेट जॉब में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है, उसमें जॉब अनस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, वो मैं हाईलाइट तो भी नहीं करूँगा, बट आप लोग गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करिए, this is the best career option, ठीक है, जो आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं। एंड फॉर श्योर अगर ये हो जाता है क्लियर तो आपकी जो लाइफ होती है वो बन जाता है, ठीक है। ये आई नो कि ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है गवर्नमेंट जॉब को क्रैक करना, एग्ज़ाम को, but hard work is needed. And इसी के साथ ही साथ लक फैक्टर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है यहाँ पे, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशंस की भरोसे नहीं होते, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें लक फैक्टर पर भी डिपेंड करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग पेपर देते हैं, ठीक है। तो एक नंबर दो नंबर से भी अगर आप चूके तो आपकी मेरिट लिस्ट से आपका नाम बाहर हो जाता है। तो इस बात का अच्छे से ध्यान रखिएगा, ठीक है। एंड, uh, इसमें काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क की नीडेड होती है, बट लक की भी ज़रूरत होती है, ठीक है। एंड, uh, जो लोगों को गवर्नमेंट जॉब हो जाता है, ठीक है, जिसमें सिलेक्शन उनका हो जाता है, तो आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि गवर्नमेंट जॉब के बाद आप लोग उसके साथ ही साथ कोई ना कोई बिजनेस सेटअप आप ज़रूर करिएगा। And try to learn as many thing जो कि आपको बिजनेस में ग्रो करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिले, ठीक है। क्योंकि गवर्नमेंट में जब आप जाएंगे तो जॉब स्टेबिलिटी तो काफ़ी हो जाती है आपकी, उसी के साथ साथ बहुत सारा टाइम भी बचता है, मेंटल पीस वगैरह भी आपके पास रहते हैं। तो आप ये फॉर श्योर बिज़नेस को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं एंड कोई ना कोई आप बिज़नेस आपको ज़रूर करना ही चाहिए, ताकि आप अपने लिए एक अच्छी लाइफ जी पाएँ, अपनी फैमिली वालों के लिए एक अच्छी लाइफ दे पाएँ एंड जो नीडी लोग हैं आप उनकी भी मदद कर पाएँ। तो ये आप अपना एक मोटिव रखिएगा, ठीक है। देखिए होना नहीं होना एक अलग बात है, ठीक है, बट अगर आप अपनी नीयत रखेंगे साफ, फॉर श्योर अल्लाह आपकी मदद ज़रूर करेगा, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर करिएगा इसको एंड फॉर श्योर ये सारी चीज़ें थी जो मैंने आपको बताई गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड। हमारा पॉइंट नंबर थ्री था ये। अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, एंड हमारे पॉइंट नंबर टू की तरफ देखते हैं, ठीक है। तो हमारा आज का पॉइंट नंबर टू है डॉक्टर, ठीक है। ये करियर ऑप्शन आप में से बहुत सारे लोग अभी जो वीडियो देख रहे हैं वो लोग भी इस चीज़ के लिए प्रिपरेशन कर ही रहे होंगे, ठीक है। आप लोग एम्स के लिए मेहनत कर रहे होंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मैं खड़ा हूँ वहाँ पे ऊपर डॉक्टर्स के साथ खड़ा हूँ, नीचे के जो पैनल वगैरह है हमारा, ये भी हमारा एक हॉस्पिटल है नेल्सन हॉस्पिटल, वहाँ के डॉक्टर्स वगैरह हैं ये लोग, ठीक है। काफ़ी सीनियर डॉक्टर्स हैं एंड काफ़ी एक्सपीरियंस डॉक्टर हैं, बहुत बड़ा नाम है इनका नागपुर में, ठीक है। तो जब मैं वहाँ पे जाता हूँ, मैं देखता हूँ उनकी रिस्पेक्ट क्या होती है, किस तरीके से होती है, ठीक है। So this is the most respectable career path for the people want like a good life, ठीक है। बहुत अच्छा एक करियर ऑप्शन है ये, ठीक है।
एंड अगर हम बात करें तो इसके लिए आपको एम बी बी एस और एम डी की डिग्री और भी बहुत सारी डिग्रीज होती है, वो मैं अभी हाईलाइट तो नहीं करूँगा। एंड इसमें जो ऑप्शंस है, ठीक है, paediatrics, neonatologist, neurologist, neurosurgeon, gynaecologist, orthopaedics, urologist, intensive care, general medicine और भी बहुत सारे होते हैं, ठीक है। बट ये कुछ है जो काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा इसमें स्कोप बहुत ज़्यादा है। तो ये चीज़ें आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं। इसके लिए आप लोग को नीट यूजी का एग्ज़ाम देना पड़ता है, नीट पीजी का देना पड़ता है। एंड आप लोग एग्ज़ाम देने के बाद आए एम्स से एंड गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से ये आप लोग करते हैं, ठीक है। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज मैंने इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि जो डॉक्टर्स होते हैं, ठीक है, तो डॉक्टर्स लोगों के जो बच्चे होते हैं अगर वो नीट का एग्ज़ाम निकाल पाएँ तो वेल एंड गुड है। अगर नहीं हो पाते, ठीक, तो वो लोग डॉक्टर्स, अगर कोई भी डॉक्टर है, पीडियाट्रिक्स है या फिर आपके गायनिकोलॉजिस्ट है, न्यूरोसर्जन है, कोई भी है, वो लोग इतना पैसा कमा ही लेते हैं कि उनके लिए प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से अपने बच्चों को डॉक्टर बनाना बहुत ही ईजी होता है। उनके लिए साठ सत्तर लाख, एक करोड़ बहुत मतलब बहुत छोटा अमाउंट होता है, राइट। वो लोग की अगर डॉक्टर्स की सैलरी की बात करें तो अगर वो सर्जरीज करते हैं, अपने क्लिनिक में करते हैं, ठीक है, अगर बाहर से वो फेमस डॉक्टर है, सर्जरीज वगैरह अच्छी, तो दूसरे दूसरे हॉस्पिटल्स में भी जाके वो लोग करते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट सर्जरीज, उसके बिहाफ पे उनको पे किया जाता है। डिफरेंट हॉस्पिटल्स पे वो लोग एज ए कंसल्टेंट का काम करते हैं, जिसके बिहाफ पे वो लोगों को पे किया जाता है। सो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होते हैं, बीइंग अ डॉक्टर बनने के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो वहाँ पे उनके लिए अस्सी लाख, नब्बे लाख, एक करोड़, ये बहुत ही उनके लिए एक छोटा अमाउंट होता है, बहुत बड़ा कोई अमाउंट नहीं है उनके लिए। तो इसीलिए जो डॉक्टर होता है, अगर एक बार कोई बन गया, ठीक है, एक बार वो लोग अगर लेट सपोज आप भी आज बनते हैं, ठीक है, डॉक्टर वगैरह, चाहे आप नीट निकाल के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से, एम्स से आप कर लेते हैं, उसके बाद अगर आपका बच्चा कर पाया तो ठीक है, नहीं कर पाया तो आप प्राइवेट कॉलेज से करवा सकते हैं। सत्तर अस्सी लाख, एक करोड़ आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। सो, आप लोगों को लेकिन एक जनरेशन को तो मेहनत ज़रूर करना पड़ेगा। आप कुछ इंपॉर्टेंट रिमार्क की बात करें तो देखिए, if you have a courage to crack NEET UG then give at least two attempt with hundred percent focus. Don't go for the second option if you failed in the first attempt, ठीक है। तो अगर आप फर्स्ट अटैम्प्ट में फेल भी हो गए तो नो डाउट नीट यूजी अगर आपके अंदर करेज है कि आप क्रैक कर ही लोगे तो आपको दो अटैम्प्ट तो एटलीस्ट की बात कर रहा हूँ, मिनिमम दो अटैम्प्ट तो आपको देना ही चाहिए, वो भी हंड्रेड परसेंट फोकस के साथ, जिसमें आपको कोई भी कॉलेज अटेंड नहीं करना है, जिसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, पूरा फोकस नीट को ही देना है। हंड्रेड परसेंट फोकस की बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि ये जो दो साल है, तीन साल है, चार साल है, पाँच साल है, अगर ये वेस्ट हो भी गए ना नीट की वजह से और आपने क्लियर कर लिया और आप वहाँ आगे पुल ऑफ कर लिए, तो ये चार पाँच साल कुछ बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, राइट। अगर आप नो डाउट अगर आप पच्चीस अट्ठाईस साल की उम्र में डॉक्टर नहीं बन रहे, तीस साल की, बत्तीस साल की, पैंतीस साल की उम्र में बन रहे तो भी बढ़िया है। सो अगर आपको लगता है कि आपके अंदर पोटेंशियल है तो आप पूरा जान लगा दो नीट में और कोई भी सेकेंड ऑप्शन रखना ही नहीं है, जैसे द अलेक्जेंडर द ग्रेट रखा करते थे। अलेक्जेंडर द ग्रेट क्या किया करते थे, जब भी किसी शहर पर या किसी मुल्क पर हमला करने जाते थे तो वो लोग शिप से जाया करते थे। तो जिस भी जगह पर वो लोग कदम रखते थे वहाँ पर उसके बाद जो उनकी शिप्स वगैरह होती थी उसमें वो लोग आग जला दिया करते थे। क्या होता है ना कि जब आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन होता नहीं है तो करो या मरो, आपको करना है या मरना है। जैसा अलेक्जेंडर द ग्रेट करते थे, पूरा आग जला देते थे वो। अब आपके पास ऑप्शन ही नहीं है, आपको ये शहर जीतना ही पड़ेगा। तो उसी तरीके से आप नीट के लिए आप सेकंड ऑप्शन रखो ही मत, ठीक है। आप आगे बढ़िए और first option priority hundred percent focus के साथ उसको रखिए। एंड ये जो चीज़ है आपके अगर दो से चार साल आपको अच्छे से मेहनत करना है, अगर आप ये कर लिए तो पूरी ज़िंदगी आपकी चेंज हो सकती है। एंड अगर नीट के लिए आपके चार पाँच साल वेस्ट होते भी हैं, बट अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो वो वर्थ वाइल है। सो, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक। नाउ हम आगे बढ़ते हैं, हमारा आज का जो करियर ऑप्शन नंबर वन है वो हम देखते हैं। तो आज का हमारा जो करियर ऑप्शन नंबर वन है वो है software engineers. And yes, this is the thing जो कि एक काफ़ी ज़्यादा इलाइट करियर ऑप्शन है, जिसमें कि सबसे ज़्यादा पैसे आपको मिलते हैं। एंड यही वो चीज़ है जो कि डॉक्टर्स से भी ज़्यादा ये लोग पैसे कमाने की काबिलियत रखते हैं, ठीक है। एंड जितने भी बहुत बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस है, चाहे गूगल की बात करें, चाहे फेसबुक की बात करें, चाहे टेस्ला की बात करें, चाहे स्पेस एक्स की बात करें, चाहे अमेज़न की बात करें, ये सभी जो लोग हैं ये कहीं ना कहीं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, ठीक है, क्योंकि ये लोग टेक कंपनीज चला रहे हैं। एंड ये जो है टेक का जो ऑप्शन है ये बहुत ही ज़्यादा एक प्रीमियम एंड इलाइट क्लास की जो चीज़ें हैं वो ये है। तो अगर हम लोग इसकी बात करें तो डिग्री कंप्यूटर साइंस होना या फिर आईआईटी से पढ़ना या फिर एनआईटी से पढ़ना या कोई भी यहाँ से पढ़ना वहाँ से पढ़ना, तो ठीक है, वो चीज़ है। वहाँ से करेंगे तो आपको एक ऑडियंस नेटवर्क मिलता है जो आपको गाइड करते हैं, जो आपको अच्छे जगह से किस तरीके से क्या करना है पूरा गाइडेंस आपके पास रहता है। बट अगर आप चाहे हाउस वाइफ हो, वर्किंग प्रोफेशनल हो या फिर कॉलेज स्टूडेंट हो, कोई प्लेन कोर्सेज कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हो आप, ठीक है, तो आप लोग भी इस करियर को परस्यू कर सकते हो। इसके बेस्ट एग्जांपल सुंदर पिचाई हैं, जिन्होंने मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग की थी आईआईटी खड़गपुर से, ठीक है। तो देखिए आईआईटी खड़गपुर एंड आज वो गूगल के सीईओ बन के बैठे हुए हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो इट डजेंट मैटर कि आप कौन से फील्ड से आ रहे हैं, आप किस कॉलेज से आ रहे हैं, अगर आपके अंदर पोटेंशियल है कोडिंग का तो आप पुल ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। आपको प्रोजेक्ट्स आने चाहिए, आपको चीज़ें आनी चाहिए, आपके अंदर स्किल सेट होनी चाहिए एंड डिग्री वगैरह यहाँ पे मैटर नहीं करती है, आपको काम आना चाहिए। अगर आपको काम आता है तो आप कर सकते हैं। अगर आप आज कोई भी फील्ड में हो, चाहे आप कॉलेज स्टूडेंट हो, चाहे आप वर्किंग प्रोफेशनल हो, चाहे किसी भी फील्ड में हो, किसी भी फील्ड में हो, सेल्स में हो, मार्केटिंग में हो, या फिर अकाउंट्स में हो, या किसी भी डिपार्टमेंट में हो, आप लोग कोडिंग करियर को परस्यू कर सकते हैं। ठीक है, आप लोग इसको सीख सकते हैं दो तीन दो साल में या एक डेढ़ साल में अच्छे से सीख कर आप लोग एज आ करियर अपने शुरुआत कर सकते हैं इसमें। एंड जैसे जैसे करियर में आप आगे बढ़ेंगे, इसमें फॉर श्योर एक्सपीरियंस के साथ इसमें पैसा भी अच्छा खासा बढ़ता चला जाता है, समझ रहे हैं। तो जितने भी यहाँ पे Best Career Options लिखे हुए हैं कि आप फ्रंट एंड डेवलपर बन सकते हैं, बैक एंड डेवलपर बन सकते हैं, डेटा साइंटिस्ट बन सकते हैं, एंड्रॉयड आईओएस डेवलपर बन सकते हैं, जावा डेवलपर बन सकते हैं, प्रोडक्ट मैनेजर बन सकते हैं, आईटी प्रोजेक्ट मैनेजर बन सकते हैं। ये कुछ करियर ऑप्शन है जो आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं बीइंग अ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के फील्ड में, समझ रहे हैं आप। ठीक है, तो ये एक अच्छा खासा कैटेगरी है जिसमें कि जो लोग की कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड, आईटी की बैकग्राउंड होते हैं, वो लोगों के लिए तो अच्छा है, इजी हो जाता है चीज़ें, ठीक है। बट जिनका नहीं भी है एंड जो लोग अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हैं, तो वो लोग फॉर श्योर डिग्री वगैरह मैटर नहीं करती। आप लोगों के अंदर जितनी भी स्किल्स मैंने यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं, अगर ये चीज़ें आपको आती है अच्छे से, आप लोग सीख सकते हैं इसको यूट्यूब से ईजिली। हर चीज़ अवेलेबल है यूट्यूब में, यहाँ से आप सीख सकते हैं। और बस आपके पास कंप्यूटर होना चाहिए और उसमें इंटरनेट होना चाहिए, एंड कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप सीख नहीं सकते इस फील्ड में, क्योंकि हर चीज़ अवेलेबल है पब्लिकली, समझ रहे हैं आप। ठीक है, तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा अच्छे से और इस चीज़ में आप लोग कर सकते हैं। ये सारे करियर ऑप्शंस को आप एक्सप्लोर करिएगा, एक एक करियर ऑप्शंस है। तो जितने भी आप यहाँ पे टेक बड़ी कंपनीज देख सकते हैं, चाहे एडोबी हो, चाहे गूगल हो, चाहे आईबीएम हो, चाहे माइक्रोसॉफ्ट हो, ये जितनी भी कंपनीज है आप देखिए, ये सारे सारे आ सॉफ्टवेयर कंपनीज है, आईटी कंपनीज है, राइट। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा एंड इसमें आप लोग आगे बढ़िएगा। ना अब हम बात करें तो सैलरी की, तो देखिए जो फ्रेशर्स होते हैं इनकी जो सैलरी होती है चालीस हज़ार से अस्सी हज़ार, जूनियर डेवलपर अस्सी हज़ार से एक लाख, सीनियर डेवलपर एक लाख से तीन लाख, टीम लीडर तीन लाख से चार लाख, मैनेजर चार लाख से आठ लाख, हेड्स जो होते हैं वो one crore and above per year की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे सिर्फ हेड के लिए। चलिए इंपॉर्टेंट रिमार्क की बात करें तो this salary range is for people who having good command of programming. ठीक है, तो ये जो सैलरी रेंज मैंने बताया है ये किसी भी के लिए नहीं है कि कोई भी कंप्यूटर साइंस से पढ़ लिया या कोई भी फ्रंट एंड सीख लिया, बैक एंड सीख लिया, उसको नौकरी मिल गई, नहीं। अगर आपको ये सैलरी रेंज चाहते हैं आप, तो इसमें आप जिस भी फील्ड में जा रहे हैं उसका आपको अच्छा खासा कमांड होना चाहिए। अगर कमांड नहीं है तो पाँच हज़ार वाले और दस हज़ार वाले और बारह हज़ार पंद्रह हज़ार वाले भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर आपको मिल जाएंगे। मैं उनकी बात कर भी नहीं रहा हूँ, नहीं मैं वो टी सी एस, विप्रो, कैपजेमिनी और जितने भी ये कंपनीज़ हैं जो लोग डेवलपर्स जो रखते हैं बीस पच्चीस हज़ार तीस चालीस हज़ार वाले, मैं उनकी भी बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे उनकी बात कर रहा हूँ जिनको अच्छे से काम आता है, जिनको फ्रंट एंड की सारी चीज़ें आती है, जिनको बैक एंड की सारी चीज़ें आती है, अगर वो बैक एंड डेवलपर है तो, अगर वो डेटा साइंटिस्ट है तो उनको उनकी सारे कंसेप्ट आते हैं, इनकी बात मैं कर रहा हूँ, उनके लिए ये सैलरी है, ये टायरों के लिए सैलरी नहीं है, ये बात को आप ध्यान रखिए, ठीक है। एंड प्रोग्रामिंग में only skills matter not degree, ये बात भी आप अच्छे से ध्यान रखिए। एंड अब हम आगे बढ़ते हैं। Yes for sure this is very hard to learn, but if you master this, this will give you very high pay. अगर आप इस चीज़ को सीख लेते हैं तो फॉर श्योर आपको अच्छा खासा पैसा मिलेगा ही मिलेगा। इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। देखिए, अगर ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं तो this is the best option than business और any other career option, because इसमें आप अकेले के दम पर भी एक करोड़ टच कर सकते हो। बट बिजनेस में बहुत ज़्यादा टेंशन लेने के बाद, बहुत सारे लोगों को मैनेज करने के बाद, बहुत सारा स्ट्रेस एंड टेंशन के बाद आपको वन करोड़ मिलता है। बट कोडिंग में आप अपनी अकेला अकेले के दम पर आप वन करोड़ ईजिली छाप सकते हैं, अर्न कर सकते हो, वो भी सिर्फ आठ से नौ घंटे काम करके। प्लस अगर आप बिग कंपनी में काम करोगे, गूगल हो गया, ओरेकल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, आईबीएम हो गया, नाइकी हो गया, ये बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज में अगर काम करोगे तो वो लोग आपको अपनी कंपनी का शेयर्स भी देते हैं, ठीक है। और ये फॉर श्योर अगर आपके पास शेयर्स भी आते हैं उस कंपनीज़ के, और अच्छे खासे शेयर्स देते हैं, एक दो शेयर ऐसा नहीं देते, बहुत सारे शेयर्स देते हैं, ठीक है। सो वो एक पार्ट हुआ। तो देख सकते हैं आप, क्योंकि जो लोग और आम लोग जो रहते हैं वो क्या करते हैं, वो बिजनेस करते हैं। बिजनेस में इतना ज़्यादा माथा पच्ची करना पड़ता है, इतने सारे लोगों को मैनेज करना पड़ता है, इतना तामझाम करो तब जाके कुछ ना कुछ वो बचता है। चौबीस घंटा काम करना पड़ता है, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम करना पड़ता है। और यहाँ पर आपको सिर्फ आठ से नौ घंटा काम करना पड़ता है, वो भी Monday to Friday, Saturday Sunday पूरा का पूरा फ्री रहते हैं आप। और वो भी सिर्फ आठ से नौ घंटे काम करके अगर आपको वन करोड़ कोई दे रहा है, सो बढ़िया ही है ना, राइट, बढ़िया ही है। बट आपको अच्छे से स्किल्स आनी चाहिए, समझ रहे हैं आप। और उसी के साथ ही साथ जो बिजनेस करते हैं, जो लोग बिजनेस करने के बाद वो लोग कंपनीज में स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे अगर आप और कंपनी में गूगल, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, ओरेकल हो गया, आईबीएम हो गया, नाइकी हो गया, या फिर इंटेल हो गया, आप अगर उसमें काम करते हो तो कंपनी आपको खुद शेयर्स देती है और अच्छा खासा लेवल का शेयर्स देती है। बीस लाख, पच्चीस लाख, तीस लाख तक का आपको शेयर्स दे देती है वो कंपनीज।
राइट। तो वहाँ पे आप अगर बिजनेस से कंपैरिजन किया जाए, जहाँ पे आप बिजनेस में काम करोगे, अपने, अ, इतना मेहनत करोगे और उसके बाद जाके इन्वेस्टमेंट करते हैं लोग, स्टॉक्स में इन्वेस्ट तो करते ही करते हैं जो बिजनेसमैन होते हैं, ठीक है, बट यहाँ पे आपको डायरेक्टली कंपनी वाला खुद सामने से शेयर्स दे रहा है। तो सोचिए, जहाँ पे आपको बिजनेस की तरह उतना टेंशन और स्ट्रेस और एंजाइटी वगैरह लेने के बजाय सिर्फ आप अपना मंडे टू फ्राइडे अपनी job कर रहे हो एंड यहाँ पे आपको अच्छा खासा पे आउट भी मिल रहा है, प्लस स्टॉक्स भी मिल रहे हैं। अगर आप चार साल कंपनी में काम करते हैं, चार साल काम करो, फिर दूसरी कंपनी में स्विच मारो, फिर दूसरी कंपनी में स्विच मारो, ऐसे कर करके अगर आप आठ से दस कंपनी में भी अपने करियर में शुरू, अ, कर लिए स्विच, तो पचास साल तक आप कितने कंपनीज के शेयर्स आपके पास ऑलरेडी होंगे वो आप सोचिए, राइट। दो पाँच करोड़ के तो आपके पास शेयर्स ही हो जाएंगे, वो भी मिनिमम बात कर रहा हूँ मैं, दस करोड़ के शेयर्स तो कहीं भी नहीं गए आपके, राइट। तो इन चीज़ों को भी आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। This is the best thing जो आप कंसिडर कर सकते हैं। हाँ, ये बहुत ज़्यादा मेहनत का काम है, बहुत ज़्यादा दिमाग लगता है, बट ये एक काफ़ी अच्छा Career Option है। ये मैं इन लोगों की बात कर रहा हूँ जो अपने फील्ड में मास्टर हैं, वो लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ जो लोग कुछ भी कर रहे हैं या फिर जिनको अच्छे से स्किल्स नहीं आती है, उनकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, राइट। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा एंड ये चीज़ आप कंसिडर कर सकते हैं। एंड हम लास्ट जो कुछ पॉइंट्स हैं वो डिस्कस करते हैं। एंड ये मैंने एक मेरा काइंड ऑफ कोट या फिर एक स्टेटमेंट समझ सकते हैं, ठीक है। ये बात आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड इसको आप लोग अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट ज़रूर करिएगा। ये बात लोग आज का video का जो समरी है, ठीक है, ये आप लोग समझिए और इसको आप लोग इसके हिसाब से अगर करेंगे तो कभी भी career में आपको बहुत ज़्यादा मेहनत और ये वो एकदम ज़्यादा डिफ़िकल्टी के साथ वो नहीं आएगी। आपके career में कोई भी, अ, रुकावट नहीं आएगी, एकदम स्मूथ आपकी लाइफ चलेगी, ठीक है। तो ये एक स्टेटमेंट है। काम करो तो ऐसा करो कि जैसे जैसे उसमें तुम आगे बढ़ो वैसे वैसे समय के साथ तुम्हारा पैसा भी बढ़े और तुम्हें उस काम को करने में कम समय लगाना पड़े। और ऐसा काम पकड़ो जो हर कोई नहीं कर सकता। अगर इजी काम पकड़ोगे तो तुम्हें उतना ही पैसा कमाने के लिए उसी इजी काम को ज़्यादा देर तक करना पड़ेगा, क्योंकि और लोग होंगे जो तुमसे भी कम पैसे में वो काम कर देंगे। तो I hope कि ये जो स्टेटमेंट है इसको अच्छे से समझिएगा, बार बार रीड करिएगा ताकि ये चीज़ आपके ब्रेन में और सबकॉन्शियस माइंड में चला जाए, ठीक है। तो ये बात को ध्यान रखिएगा एंड यहीं पर मैं अपनी आज की video को ख़त्म करना चाहूँगा, ठीक है। अगर आपको कुछ भी डाउट है, कुछ भी चीज़ें हैं तो आप लोग कमेंट में फॉर श्योर पूछ सकते हैं एंड इसका आंसर मैं आपको दे दूँगा, ठीक है।
तो इसी के साथ ही साथ अगर आप लोग चाहते हैं कि आप मुझसे पर्सनल बात करना चाहते हैं, ठीक है, तो मैंने आप लोगों के लिए ये जो है आ, ये मैंने एक पर्टिकुलर टॉपमेट से मैंने बुकिंग का एक बनाया हुआ है, जहाँ पे आप लोग मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं या प्रायोरिटी डीएम्स होते हैं, ठीक है, आप लोग डायरेक्ट मैसेज करके मुझसे यहाँ से पूछ सकते हैं अगर कुछ आपकी एकदम ऐसी क्वेरीज होगी, या फिर आप लोग पर्टिकुलर अगर आप बात करना चाहते हैं मुझसे, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग मेंटरशिप वगैरह के लिए आप लोग डायरेक्टली बुक कर सकते हैं। एंड मेरी अवेलेबिलिटी के हिसाब से आप लोग उसको हम लोग वन टू वन सेशन करके प्रॉपर मैं आपको पूरा गाइड करूँगा अच्छे से, तो ये भी आप लोग कर सकते हैं, ये भी आपके पास ऑप्शंस है। और इसी के साथ ही साथ ये जिसका जो लिंक है ये डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में मैं दे दूँगा, ताकि आप लोग ये चीज़ें एक्सप्लोर कर पाओ। And for sure all the best for your career and I hope कि आपको आज का ये video बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, ठीक है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आज की इस video ने आपकी लाइफ में कोई भी वैल्यू ऐड की है तो इस video को अपने दो से तीन दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। एंड अगर ऐसा नहीं लगता है तो इस video को आप डिसलाइक कर दीजिए। आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए थैंक यू वेरी मच.